हेलो बच्चों, कैसे हो आप लोग? अभी तक आप लोगों को One Dream Institute के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म से physics की क्लासेस मिल रही थी। आज से आप लोगों को बायोलॉजी की भी क्लासेस मिलेंगी। मैं rashmijha आप लोगों को बायोलॉजी पढ़ाने वाली हूँ, जिसमें मैं दोनों ही सेक्शन इलेवेंथ और ट्वेल्थ के जो बायोलॉजी में बॉटनी और जूलॉजी सेक्शन है, दोनों को ही मैं आप लोगों के साथ कवर करूँगी, पढ़ाऊँगी। और आप लोगों से रिक्वेस्ट है, जिनको पढ़ना है वही यहाँ पे आएँ, अपने दोस्तों के साथ चैनल को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। और बेटा जहाँ पे भी आप लोगों को डाउट लगे या चीज़ें ना समझ में आए या ऐसा लग रहा है कि मैम बहुत ज़्यादा फास्ट पढ़ा रही हैं, तो वहाँ पे प्लीज़ कमेंट सेक्शन में मुझे बताइएगा कि मैम ये टॉपिक समझ में नहीं आया, थोड़ा ये फास्ट था, या जो भी आपके डाउट्स होंगे आप वहाँ लिख के मुझे भेजना, ताकि मुझे पता चलते रहे कि क्या आपको नहीं आया, क्या मुझे और अच्छे से बताना है। ठीक है, तो जैसा कि आज हमारी फर्स्ट क्लास है One Dream Institute के प्लेटफॉर्म से, तो आज मैं आप लोगों को क्लास इलेवेंथ का जो फर्स्ट चैप्टर है, आप में से किसको किसको पता है कि क्लास इलेवेंथ का फर्स्ट चैप्टर क्या है? जिनको पता है फटाफट से कमेंट करके मुझे बताओ कि क्लास इलेवेंथ का बायोलॉजी में कौन सा फर्स्ट चैप्टर है। ठीक है, तो जैसा कि हम सबको पता है, the living world is the first chapter of class eleventh. आज वहाँ उस चैप्टर को मैं आप लोगों के साथ स्टार्ट करूँगी। ठीक है, और उस चैप्टर में जैसे कुछ टॉपिक्स हैं हमारे, है ना, जैसे कि what is living, the various features of living, फिर उसके बाद हम आएंगे क्लासिफिकेशन पे, फिर टेक्सोनॉमी पे, फिर नोमेनक्लेचर, फिर टेक्सोनॉमिकल हायरार्की, और एट the end हम टेक्सोनॉमिकल एड्स को भी करेंगे। लेकिन आप में से कुछ बच्चे ऐसे बोलेंगे हमारे बुक में तो फर्स्ट चैप्टर में कहीं इस टॉपिक के बारे में मेंशन नहीं किया गया है टेक्सोनॉमिकल एड्स। तो मैं आपको बताना चाहती हूँ कि cbse ने अपने सिलेबस में से टेक्सोनॉमिकल एड्स को हटा दिया है गया है, लेकिन जो एज अ neet एस्पिरेंट आप लोगों को टेक्सोनॉमिकल एड्स के बारे में जानना चाहिए, तो मैं उसको भी यहाँ पे आप लोगों को पढ़ाऊंगी बेटा। तो जैसा कि आज हमारा फर्स्ट चैप्टर है, यहाँ पे मैं बोर्ड पे आपको लिख के बता रही हूँ, it's chapter 1 है ना, क्लास इलेवेंथ का, सॉरी क्लास इलेवेंथ का चैप्टर 1 The Living world बेटा। आज इस चैप्टर को हम करेंगे, तो उम्मीद रखती हूँ कि आप लोग एंड तक बने रहोगे, चीज़ों को देखोगे, समझोगे, पढ़ोगे, अपने क्वेश्चंस रेज करोगे। जहाँ पे भी क्वेश्चंस आपके रेज होंगे तो मुझे ऐसा लगेगा कि कहीं ना कहीं इंटरेस्ट लेके आप क्लास में पढ़ रहे हो बेटा, और मुझे पढ़ाने में और भी ज़्यादा मज़ा आएगा। तो चलो फिर हम हम अपने चैप्टर को स्टार्ट करते हैं, है ना।
The living world से। सबसे पहले अगर चैप्टर के नाम पे जाएं तो मैं पूछती हूं आप लोगों से कि लिविंग का मतलब आप क्या समझते हो, what do you understand by living या what is living. अगर आपसे कोई पूछ ले कि what is living तो how you are going to define it कि लिविंग एक्चुअली है क्या, तो सबसे पहले हम उसको देखते हैं। What is living, सीधा साधा सिंपल सा इसका आंसर है, anything that has life is called living. वो हर चीज जिसमें कि क्या है, लाइफ है, वो आपका क्या होता है, लिविंग होता है। आप लोग अगर चाहो तो अपने साथ नोटबुक भी रखो, पेन भी रखो और बीच-बीच में जो नोट्स मैं बोर्ड पे एक्सप्लेन कर रही हूँ आपको, आप मेरे साथ-साथ लिखते जाओ बेटा, क्योंकि होता है जब तक मैं आपको बता रही हूँ ना तो आपको लगेगा कि एज अ स्टोरी आपको मैं समझा रही हूँ तो आपको चीज़ें समझ में ही आएंगी। जैसे ही क्लास एंड होगा तो वो चीज़ें हमारे दिमाग से क्या होती निकल जाती हैं। तो आप लोग अपने साथ नोटबुक भी रखो, पेन भी रखो कि जो सारे पॉइंट्स मैं यहाँ पे लिख रही हूँ वो आपके पास होने चाहिए, ताकि at the end of class जब आप घर में बैठ करके प्रॉपर रिवीजन करो तो उन नोट्स की भी हेल्प आप लो। तो आ जाओ टॉपिक पे, what is living, anything that has life. वो हर चीज जिसमें कि क्या एग्जिस्ट करता है, लाइफ एग्जिस्ट करता है, उसको हम लिविंग कहते हैं। ठीक है, बात समझ में आ गई। अब आते हैं इस वर्ड पे। ये जो लाइफ आप वर्ड देख रहे हो कि इसको कैसे हम बोलेंगे। अगर हमसे कोई पूछ ले कि आपने ये तो बता दिया कि वो हर चीज जिसमें कि लाइफ है उसको हम लिविंग कह रहे हैं, तो ये लाइफ एक्चुअली है क्या, what is life. तो लाइफ को आप कैसे डिफाइन करोगे या कैसे बोलोगे? Life is the complex organisation of molecules, और you can even say that it is the unique organization of complex molecules, है ना। तो कहने का मतलब है लिविंग क्लियर, लाइफ क्या है, it is the unique organisation of complex molecule. अब question यहाँ पे आएगा कि मैम तो चीज़ों को कॉम्प्लिकेट करते चली जा रही हैं, अभी उन्होंने बोला वो हर चीज़ जिसमें कि लाइफ है उसको हम लिविंग कहते हैं, ठीक। अब मैम ने हमें बताया कि लाइफ क्या है, तो it is the unique organisation of complex molecule.
अब बात ये आती है कि इस कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल से कैसे हम लिविंग को रिलेट कर सकते हैं। देखो, सुनो, समझो बात। जो कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल्स है बेटा, जब उनका आपस में इंटरैक्शन होता है, आपस में इंटरैक्शन से कहने का मतलब है जो वेरियस मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़ हो रही हैं, जो मेटाबॉलिज्म हो रहा है, उससे आप देखोगे कि किसी भी लिविंग का ग्रोथ होता है, डेवलपमेंट होता है, लिविंग में कॉन्शियसनेस होता है, लिविंग रिप्रोड्यूस करता है। तो कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल का ऑर्गेनाइजेशन से मेरा मतलब है बेटा इंटरैक्शन ऑफ कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल, है ना, या फिर आप इसको क्या बोलोगे, मेटाबॉलिज्म भी बोल सकते हो। अब इस मेटाबॉलिज्म से या इस जो कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल का इंटरैक्शन हो रहा है उससे क्या होगा, तो आओ देखते हैं, है ना। चलो, तो you can say that metabolism leads to, है ना, चार चीजें होती है बेटा। सबसे पहला ग्रोथ, फिर क्या होता है आपका डेवलपमेंट, फिर आपका होता है बेटा कॉन्शियसनेस, फोर्थ हो गया आपका क्या बेटा रिप्रोडक्शन, है ना। तो कहने का मतलब है कि हमने स्टार्ट किया कहाँ से, लिविंग से। लिविंग के डेफिनेशन से आते हुए हम लाइफ पे आए। लाइफ से अगर हमने फिर वहाँ से एक वर्ड डिराइव किया मेटाबॉलिज्म, और इस मेटाबॉलिज्म की वजह से क्या हो रहा है, किसी भी लिविंग में ग्रोथ हो रहा, डेवलपमेंट हो रहा, रिप्रोडक्शन हो रहा और कॉन्शियसनेस हो रहा। तो आप अपने एनसीईआरटी का जो फर्स्ट चैप्टर है वो ओपन करके जो इंट्रोडक्टरी पार्ट है बेटा उसको अगर आप रीड करोगे तो जो सारे पॉइंट्स मैंने यहाँ से आपको डिस्कस कराए हैं वो क्लियरली आपके एनसीईआरटी बुक में भी मेंशन्ड है, ठीक है। अब हम आते हैं दूसरे इससे नेक्स्ट टॉपिक पे कि ये तो समझ गए कि what is living, अब हम ये जानेंगे what are the different features of living, ठीक है। तो जब भी हम फीचर्स की बात करते हैं बेटा, ठीक है, Features of living, तो यहाँ पे हम टू फीचर्स को स्टडी करते हैं। एक तो हो गया बेटा जो डिफाइनिंग फीचर है, और दूसरा क्या है बेटा कैरेक्टरिस्टिक फीचर।
है ना। मतलब जब भी हम लिविंग के फीचर्स की बात करते हैं तो जनरली हम दो तरह के फीचर्स के बारे में स्टडी करते हैं। एक है आपका डिफाइनिंग फीचर और दूसरा है आपका कैरेक्टरिस्टिक फीचर। सबसे पहले हम समझेंगे कि डिफाइनिंग फीचर क्या होता है। डिफाइनिंग फीचर वो फीचर होता है बेटा जो सारे लिविंग ऑर्गेनिज्म में मिलेगा ही मिलेगा। बात समझ में आई? और कैरेक्टरिस्टिक फीचर वो फीचर्स होते हैं कि ज़रूरी नहीं है कि वो सिर्फ लिविंग में मिले, नॉन लिविंग में भी मिल सकता है, लिविंग में भी मिल सकता है या नहीं भी मिल सकता है। तो आओ सबसे पहले हम डिफाइनिंग के बारे में बात करें। तो ये जो फीचर है, है ना, ये ऑल लिविंग ऑर्गेनिज्म में आपको मिलेगा। अब थोड़ा आप लोग यहाँ पे दिमाग लगाओ कि वो ऐसे कौन से फीचर्स हैं जो सिर्फ और सिर्फ लिविंग ऑर्गेनिज्म में मिलते हैं। थोड़ा सोचो, आपने नाइन्थ में भी पढ़ा है, एट्थ में भी पढ़ा है, मतलब सेवेंथ में, सिक्स्थ में, जितना पीछे आप चले जाओगे यहाँ पे पढ़ा है बेटा। तो सबसे पहला जो डिफाइनिंग फीचर होता है बेटा वो ऑल लिविंग ऑर्गेनिज्म में मिलने वाला सेल्यूलर ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। इसके बाद दूसरा जो डिफाइनिंग फीचर है बेटा जो लिविंग का है वो क्या है आपका मेटाबॉलिज्म, ठीक है। तीसरा आपका not so important but still you should know, homeostasis word कहीं सुना है? जहां पे कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म अपने इंटरनल एनवायरनमेंट को मेंटेन करके रखता है, तो वो भी आप यहाँ पे लिख सकते हो या नहीं भी लिख सकते हो क्योंकि इसके बारे में डिटेल में है नहीं, बट स्टिल चूंकि हम डिफाइनिंग फीचर के बारे में पढ़ रहे हैं बेटा तो इसके बारे में भी आपको जानना चाहिए था। और एक और होता है बेटा इंटरनल ग्रोथ, हमेशा याद रखना इंटरनल ग्रोथ, जनरली हम ग्रोथ को कैरेक्टरिस्टिक फीचर में मतलब पढ़ते हैं, ठीक है, लेकिन अगर हम सिर्फ लिविंग ऑर्गेनिज्म में मिलने वाले फीचर्स की बात कर रहे हैं बेटा तो इंटरनल ग्रोथ को भी आप यहाँ पे मेंशन करोगे। तो I hope कि लिविंग का जो डिफाइनिंग फीचर है वो आप लोगों को क्लियर होगा। डिफाइनिंग फीचर का मतलब वो होता है बेटा जो सिर्फ आपको किस में मिल रहा है, लिविंग ऑर्गेनिज्म में ऐसे फीचर्स मिलते हैं, जैसे कि आपका cellular organisation, metabolism, internal growth, homeostasis. ठीक है, बात क्लियर है। कोई डाउट है तो आप लोग कमेंट में पूछ लो, या आपको फिर से पढ़ना है तो आप वहां पे लिख देना कि मैम दोबारा से इस टॉपिक को करा दो। तो आओ फिर अब, अब यहाँ से हम आगे बढ़ते हैं किस पे, तो कैरेक्टरिस्टिक फीचर। कैरेक्टरिस्टिक फीचर का मतलब होता है जरूरी नहीं है कि ये सिर्फ लिविंग में मिले, ये आपको नॉन लिविंग में भी मिल सकता है या नहीं भी मिल सकता, लिविंग में भी हो सकता है या फिर नहीं हो सकता। तो इसको हम लिख सकते हैं बेटा मे और may not be found in living as well as non living. तो कैरेक्टरिस्टिक फीचर में आपका क्या आ जाएगा बेटा? ग्रोथ और रिप्रोडक्शन, ठीक है। ये दो ऐसे फीचर है बेटा, जैसे कि ग्रोथ की अगर हम बात करें तो वो नॉन लिविंग में भी आपको मिलता है। अब आप बोलोगे मैम कैसी बातें कर रही हैं, नॉन लिविंग में ग्रोथ कैसे होता है बेटा? मान लो कि आपका माउंटेन है, ठीक है, उसका कुछ वेट आया, अब उस पर ऊपर हमने और ज़्यादा स्नो की डिपॉजिट कर दी, ठीक है, तो उसका वेट बढ़ा ना, ग्रोथ तो हुआ ना वहाँ पे। बात समझ में आई? अब जैसे कि हम वो सैंड ड्यून्स देखा है, अगर आप में से कोई भी राजस्थान कभी घूमने गए होंगे, जैसलमेर वगैरह, तो वहाँ पे आपने रेत की पहाड़ देखी होगी जिसको कि हम सैंड ड्यून्स कहते हैं। अब देखो आज आप गए, पिक्चर क्लिक कराया, सैंड ड्यून्स लगभग मेरे हाइट के, दूसरे दिन आप फिर वहाँ दोबारा गए, अब सैंड ड्यून्स की हाइट इतनी बढ़ गई है ना। क्यों? वहाँ पे आपका सैंड का डिपॉजिट हो रहा, रेत का डिपॉजिट हो रहा, तो वहाँ पे ग्रोथ हो रहा है ना बेटा। बात समझ में आ रही है? कैरेक्टरिस्टिक फीचर की अगर हम बात करते हैं बेटा, तो ये ऐसे फीचर हैं जो आपको लिविंग और नॉन लिविंग में मिल भी सकते हैं या नहीं भी मिल सकते हैं। अब ऐसे कौन से कैरेक्टरिस्टिक है? पहला मैंने बोला क्या, तो ग्रोथ, ये आपको लिविंग में भी मिलेगा, ये आपको नॉन लिविंग में भी मिलेगा। अब दिमाग में question आता है कि नॉन लिविंग में कैसे ग्रोथ हो सकता, भाई वो तो नॉन लिविंग है, लाइफ तो एग्जिस्ट करता ही नहीं। तो बेटा मान लो कि आप जिस बेड पे बैठ के पढ़ रहे हो या जिस टेबल चेयर पे अभी बैठ करके आप मेरे साथ पढ़ रहे हो, बैठने से पहले अगर आप चेयर को वेट करोगे तो मान लो उसका कुछ समथिंग वजन आया, अब आप उसके ऊपर बैठ करके जो पढ़ाई कर रहे हो तो उसका वजन तो बढ़ा ना बेटा, तो वहां पे ग्रोथ तो हुई ना वेट वाइज। बात अब समझ में आ रही है। और अगर हम रिप्रोडक्शन को बोले कि ये आपका लिविंग में मिल भी सकता है या नहीं भी मिल सकता, तो बेटा थोड़ा हम थोड़ा बैक में जाते हैं। म्यूल सुना है, खच्चर जिसको कहते हैं हम, वो किसके हाइब्रिड है? आपका डोंकी का और किसका है? हॉर्स का बेटा। तो म्यूल आपके क्या होते हैं? इनफर्टाइल होते हैं, वो प्रोड्यूस नहीं करते, बार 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 हाइब्रिड करने से हमें म्यूल आता है बेटा। दूसरा, अगर आपने हनी बीज को देखा होगा, उसमें जो ड्रोन्स होते हैं वो भी इनफर्टाइल होते हैं। फिर जैसे कुछ ह्यूमंस हैं बेटा, है ना, जो रिप्रोड्यूस नहीं कर पाते हैं, बात समझ में आ रही है, तो उसको ऐसा थोड़ी कि हम नॉन लिविंग मान लेंगे, है ना, हम उसको फिर भी क्या है, वो लिविंग है ना। तो बेटा जब भी हम कैरेक्टरिस्टिक फीचर की बात करते हैं तो इसमें हम ग्रोथ और रिप्रोडक्शन को इंक्लूड करते हैं।
ठीक है, बात समझ में आई? तो थोड़ा सा मैं रिकॉल करना चाहूंगी जो अब तक हमने पढ़ा है बेटा। ठीक है, सबसे पहले ज्यादा कुछ नहीं हमने देखा यहाँ पे The Living world में, बस हमने इतना सा पढ़ा बेटा कि what is living, anything that has life. फिर हम आए किस पे, लाइफ क्या है आपका। आ जाओ मैं पेजेस पे भी आपको लेके जाती हूँ अगर आप लोगों को डाउट लग रहा है कि मैं बोले जा रही हूँ। सबसे पहले हमने क्या देखा, what is living, anything that has life is called living. उसके बाद फिर हम आए थे किस पे, तो लाइफ पे आए थे। लाइफ के बारे में हमने क्या देखा, it is the unique organisation of complex molecule. ठीक है, उसके बाद अगर हम बात करते हैं unique organisation of complex molecule से कहने का मतलब है interaction of complex molecule that to your metabolism. बात समझ में आई? मेटाबॉलिज्म का मतलब है बेटा जो वेरियस केमिकल रिएक्शंस हो रहे हैं। ठीक है, इसके बाद फिर हम आगे बढ़ते गए किस पे, तो हमने क्या बोला बेटा कि मेटाबॉलिज्म लीड्स टू आपका growth, development, consciousness and reproduction. ठीक, इसके बाद फिर हम जब आगे बढ़े तो हम आए what are the features of living. तो फीचर्स ऑफ लिविंग में हमने दो चीजों को देखा, डिफाइनिंग फीचर और कैरेक्टरिस्टिक फीचर। डिफाइनिंग फीचर के बारे में मैंने आपको बताया कि ये ऐसे फीचर्स हैं जो सिर्फ और सिर्फ लिविंग ऑर्गेनिज्म में मिलते हैं। ऐसे कौन से फीचर्स हैं जो सिर्फ लिविंग ऑर्गेनिज्म में आपको मिल रहे हैं? तो cellular organisation, metabolism, internal growth, extra में आप होम्योस्टैसिस भी कह सकते हो। होम्योस्टैसिस का मतलब है बेटा, आपने देखा है ना, चाहे ठंड हो या कोई सा भी मौसम हो, हम अपने क्या करते हैं, इंटरनल एनवायरनमेंट को, अपने बॉडी टेम्परेचर को मेंटेन रखते हैं, उसी के बारे में मैं बात कर रही हूँ। फिर आ गए हम किस पे, तो कैरेक्टरिस्टिक फीचर। मैंने कैरेक्टरिस्टिक फीचर के बारे में क्या बताया कि ये हो सकता है या नहीं भी हो सकता है, मे और may not be found in living, और ये हो भी ऐसा सकता है बेटा कि वो नॉन लिविंग में भी मिले आपको, जैसे कि आपका ग्रोथ और रिप्रोडक्शन। क्लियर है यहाँ तक? अब एक एक करके इन्हीं फीचर्स को हम थोड़ा डिटेल में स्टडी करेंगे। तो हम स्टार्ट करते हैं किससे, तो सेल्यूलर ऑर्गेनाइजेशन से। फर्स्ट हम स्टार्ट करते हैं अपना बेटा सेल्यूलर ऑर्गेनाइजेशन या ऑर्गेनाइजेशन। चलो सबसे पहले हम बात करेंगे व्हाट इज सेल। कौन बताएगा आप लोगों में से कि सेल क्या होता है? बचपन से पढ़ते आ रहे हो आप लोग, बताओ मुझे फटाफट से कि सेल क्या है। चलो मैं काम आसान कर देती हूँ आप लोगों का सेल को डिफाइन करके। सेल क्या है? It is the structural, functional and fundamental unit of life. ठीक है बेटा, साथ साथ आप लोग मेरे साथ लिखते चले जाओ नोट्स। आगे आप लोगों को जैसे अभी मैं बायो के नोट्स यहाँ पे लिखवा रही हूँ, ऐसे आपको प्रिंटेड फॉर्म में भी मिल जाएंगे नोट्स। आपको केमिस्ट्री की भी क्लासेस मिलेंगी, आपको मैथ्स की भी क्लासेस दी जाएंगी, physics के तो आप ले ही रहे हो, है ना। तो चलो सेल के बारे में जब भी हम बात करते हैं तो it is the structural, functional and fundamental unit of life. ठीक है, अब देखो एनीथिंग लेस देन सेल, है ना, मतलब सेल से भी कोई अगर छोटी चीज है तो हम उसको लिविंग कंसिडर नहीं करते हैं, है ना। तो यहाँ पे आप ये भी पॉइंट मेंशन कर सकते हो, anything less than cell does not ensure living. अब आपके दिमाग में चीजें आएंगी, ऐसी कौन सी चीज है जो सेल से भी छोटी है? बेटा वायरस तो पता होगा, अभी कोविड से हम सारे कितने परेशान थे, कोरोना वायरस, है ना, वो क्या है बेटा आपका नॉन, या आप उसको बहुत कोई उसको कहते हैं कि वो तो लिविंग है ही नहीं, वो तो सेल्स का या किसी लिविंग ऑर्गेनिज्म के सेल की मशीनरी को कंट्रोल करके खुद को रेप्लिकेट करता है। तो अगर मैं बात कर रही हूँ सेल्यूलर ऑर्गेनाइजेशन की, तो सेल समझ में आ गया। Anything which is less than cell is not to be considered as living. जैसे कि फॉर एग्जाम्पल आपका क्या होता है बेटा, वायरस, याद रखना। ठीक है, बात समझ में आई। तो अब मैं आप लोगों से यहाँ पे एक question पूछना चाहूंगी, अगर मैं सेल को सबसे छोटा यूनिट मान रही हूँ बेटा, तो आप में से मुझे ये जवाब दे करके कमेंट सेक्शन में बताओ कि सबसे स्मॉलेस्ट लिविंग कौन सा है अर्थ पे। देखूं आप लोग कितना मन लगा के पढ़ते हो घर पे, है ना। मेरा यहाँ पे question है, द स्मॉलेस्ट लिविंग कौन है? कौन बताएगा? फटाफट से बताओ। अगर आप लोग नहीं बता पा रहे हो या दिमाग में अभी नहीं आ रहा तो बेटा आपने सुना है पीपीएलओ या फिर माइकोप्लाज्मा। ठीक है, बहुत सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम में अक्सर पूछ लिया जाता है कि जो सबसे स्मॉलेस्ट लिविंग है या सबसे स्मॉलेस्ट लिविंग एंटिटी है कौन सा है, तो जनरली हम पीपीएलओ और माइकोप्लाज्मा की बात कर रहे हैं। तो बेटा चार मैंने कैरेक्टरिस्टिक के बारे में आपको बताया था, आपका सेल्यूलर ऑर्गेनाइजेशन, आपका मेटाबॉलिज्म, आपका ग्रोथ, आपका रिप्रोडक्शन, तो जिसमें से हमने सेल्यूलर ऑर्गेनाइजेशन को डिस्कस कर लिया है। ठीक है, आप अपनी एनसीईआरटी बुक को भी साथ-साथ रीड करते जाओ। अगर आपको ऐसा कुछ लग रहा है कि बुक में से वो छूट गया है या वो आपको समझ में नहीं आ रहा है तो प्लीज़ मुझे लिख के बता दो, क्योंकि यहाँ से अभी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म से मैं खड़े-खड़े आप लोगों की मन की बात तो समझ नहीं पाऊंगी, तो एटलीस्ट आप लोग कमेंट करके बीच-बीच में बताते रहो ताकि मैं वो सारे टॉपिक्स को आपको बताते चली जाऊं, समझाते चली जाऊं, ठीक है। अब हम नेक्स्ट आते हैं किस पे बेटा, जो नेक्स्ट हमारा फीचर है second, that is your metabolism. Metabolism को आप कैसे डिफाइन करोगे? It is the sum total of chemical reactions. Chemical reaction. अब देखो, आप अपने बुक को भी देखोगे तो मेटाबॉलिज्म में जो हम sum total of chemical reactions की बात कर रहे हैं बेटा, यहाँ पे मेरा कहने का मतलब है पहला हो गया आपका क्या, तो एनाबॉलिज्म, और दूसरा हो गया बेटा क्या, कैटाबॉलिज्म। आप तो अब बैठ के सोच रहे होगे मैम ने लिविंग से स्टार्ट की क्लास और चीज़ों को कॉम्प्लेक्स करते करते अब एनाबॉलिज्म और कैटाबॉलिज्म पे आ गई हैं। तो बेटा मैं आपको बता दूं, एनाबॉलिज्म का मतलब होता है जहां पे हम चीज़ों को बना रहे हैं, जहां पे हम चीज़ों की सिंथेसिस कर रहे हैं, है ना, बनाना या फिर सिंथेसिस करना बेटा। और कैटाबॉलिज्म का मतलब होता है बेटा ब्रेकडाउन प्रोसेस, मतलब जब हम किसी चीज को तोड़ रहे हैं, है ना, ब्रेकडाउन प्रोसेस। अब आप बोलोगे कि मैम समझ में नहीं आया, इसको किसी एग्जाम्पल के थ्रू हमें समझाओ। तो फॉर एग्जाम्पल मैंने एक सबसे सिंपल सा ले लिया ग्लूकोज। ग्लूकोज तो सबको पता होगा, सिंपल फॉर्म ऑफ कार्बोहाइड्रेट, है ना। अब हम उसको ग्लूकोज के एग्जाम्पल से एनाबॉलिज्म और कैटाबॉलिज्म को समझने की कोशिश करेंगे। मैंने आपको क्या बोला कि एनाबॉलिज्म का मतलब होता है जहां पे हम चीज़ों की सिंथेसिस कर रहे हैं। अगर हम ग्लूकोज का एग्जाम्पल लेके समझते हैं तो ग्लूकोज आपका कब बनता है बेटा, उसकी सिंथेसिस कब होती है, तो during the process of photosynthesis, है ना। फोटोसिंथेसिस में आपका क्या बना बेटा, ग्लूकोज बना, मतलब किसी चीज का सिंथेसिस होना, किसी चीज का बनना। एनाबॉलिज्म क्लियर है। अब इसी ग्लूकोज के कॉन्टेक्स्ट में हम कैटाबॉलिज्म समझेंगे बेटा। During the process of respiration, है ना, यही ग्लूकोज ब्रेक होकर के क्या प्रोड्यूस कर रहा है बेटा, आपका एनर्जी मॉलिक्यूल्स। अब बात समझ में आई कि आपका जो मैंने मेटाबॉलिज्म का डेफिनेशन दिया, it is the sum total of chemical reactions. तो sum total of chemical reactions का मतलब है both anabolism as well as catabolism. Anabolism का मतलब होता है जहां पे हम चीजों की सिंथेसिस कर रहे हैं, और कैटाबॉलिज्म का मतलब हो रहा है जहां पे हम चीजों को ब्रेक डाउन कर रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल आपका क्या, तो ग्लूकोज।
क्लियर है? फोटोसिंथेसिस के प्रोसेस में हम ग्लूकोज बना रहे हैं और उसी ग्लूकोज को हम during the process of respiration क्या कर रहे हैं बेटा, तो ब्रेक डाउन कर रहे हैं। ये बात समझ में आई? अब देखो ये जो मेटाबॉलिज्म है, it is the defining feature of living, defining feature of living. ठीक है बेटा, अब आप बोलोगे मैम केमिकल रिएक्शंस की आप बातें कर रही हैं, तो ये तो केमिकल रिएक्शंस जो है वो तो हमारे लैब में भी होता है। तो अब ये जानने के लिए कि कैसे आपका केमिकल रिएक्शन सिर्फ आपका लिविंग का डिफाइनिंग फीचर है, तो इसको अब हम कंक्लूड करेंगे हमारे नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको यहाँ तक सब समझ में आया है बेटा, तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और कोशिश करो कि स्टार्टिंग से एंड तक आप वीडियो को देखो। जहाँ नहीं समझ में आए कमेंट करके मुझसे पूछो। Thank you.